हेलो दोस्तों, हाउ आर यू, कैसे हो आप सब। आज हम ज्ञान और पाठ्यक्रम बीएड सेकंड ईयर का पेपर देखेंगे। पेपर है फर्स्ट, इसके मैं ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन करवा रहा हूँ। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पक्का एग्जाम में आएंगे, बुक से ही लिए हुए हैं, पीछे बुक के पीछे दे रखे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कै-, कैरिक्यूलस शब्द की उत्पत्ति लैटिन के किस शब्द से हुई है? पहला है ए कैयूरे, कैयूरे, कैयूरेयर, दूसरा आता है क्यूरेटस, दूसरा तीसरा आता है क्यूरेर और चौथा आता है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है? क्यूरेर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम का आधार होता है। नंबर ए दार्शनिक विचारधाराएं, नंबर दो आता है शिक्षा की प्रवृत्तियां, नंबर तीन आता है ए व ब दोनों, नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या है? ए और ब दोनों, मतलब दार्शनिक विचारधाराएं, शिक्षा की प्रवृत्तियां दोनों ही है। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्यक्रम का प्रकार नहीं है? तो पाठ्यक्रम का प्रकार कौन सा नहीं है? ए, ए है बाल केंद्रित पाठ्यक्रम, ब आता है अध्यापक केंद्रित पाठ्यक्रम, स आता है विषय केंद्रित पाठ्यक्रम, द आता है कोर पाठ्यक्रम। तो इसका सही आंसर है ब, अध्यापक केंद्रित पाठ्यक्रम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, देखो निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सा पाठ्यचर्या का मुख्य उपागम नहीं है? तो पहला आता है, देखो ये क्या बोल रहा है, नहीं है। तो ए आता है आर्थिक, ब आता है दार्शनिक, नंबर से आता है मनोवैज्ञानिक और नंबर द आता है सामाजिक। तो सही आंसर इसका आर्थिक, क्या है? आर्थिक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम निर्माण का मुख्य आधार नहीं है। पाठ्यक्रम निर्माण का मुख्य आधार नहीं है। ए आता है आर्थिक, ब आता है दार्शनिक, से आता है मनोवैज्ञानिक, द आता है सामाजिक। तो सही आंसर क्या है? आर्थिक। ठीक है, शिक्षा कितने प्रकार की मानी गई है? दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की, इनमें से कोई नहीं, या कई प्रकार की, है ना। तो सही आंसर इसमें दो प्रकार की। ठीक है, अगला, अगला है, देखो पाठ्यचर्या का विकास हुआ तथा शिक्षा के लक्ष्यों को अधिक महत्व दिया, दिया जाने लगा। ए बारहवीं की शताब्दी के बाद, ब प्राचीन समय से, स बीसवीं शताब्दी से, द कभी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है? स बीसवीं शताब्दी से। अगला क्वेश्चन है, किस, किस, किसना कहा, किसने कहा कि उत्तम साध्य के लिए उत्तम साधन होना अनिवार्य है? नंबर ए आता है महात्मा गांधी ने, नंबर दो आता है नेहरू जी, पंडित नेहरू ने, नंबर से आता है रविंद्रनाथ टैगोर ने, नंबर दो आता है अरविंद ने। तो इसका सही आंसर क्या है? महात्मा गांधी ने। क्या कहा महात्मा गांधी ने? उत्तम साध्य के लिए उत्तम साधन होना अनिवार्य है, ठीक है। नाइन नंबर आता है curriculum शब्द किससे लिया गया है, मतलब कौन सी भाषा से लिया गया है। नंबर आता है फ्रेंच भाषा से, नंबर दो आता है लैटिन भाषा से, नंबर से आता है संस्कृत भाषा से, नंबर चार आता है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है, लैटिन भाषा से कौन सा शब्द लिया गया है, curriculum शब्द लिया गया है। अगला क्वेश्चन है शिक्षा के उद्देश्य, शिक्षा के उद्देश्य हैं, तो नंबर एक आता है इसमें सदैव एक, एक से रहते हैं शिक्षा के उद्देश्य, नंबर ब आता है बदलते रहते हैं, नंबर से उपयोग दोनों, द इनमें से कोई नहीं। तो अगला क्वेश्चन आता है बदलते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए। नंबर ए आता है शिक्षा व्यवस्था के अनुरूप, ब आता है परीक्षा परिणाम के अनुरूप, से आता है समाज में परिवेश के अनुरूप, और द आता है उपयोग सभी के अनुसार। तो आंसर सही कौन सा है, द उपयोग उपरोक्त सभी के अनुसार, ठीक है। अगला देखो, अगला क्वेश्चन है पाठ्यक्रम विकास का आयाम है। नंबर ए आता है अनुभव आयाम, नंबर दो आता है अनुदेशन आयाम, नंबर से आता है पाठ्य वस्तु आयाम, और दे आता है उपयोग सभी। तो सही आंसर कौन सा है, उपयोग सभी। मतलब पाठ्य विकास के तीनों आयाम है, अनुभव आयाम, अनुदेशन आयाम, पाठ्य वस्तु आयाम, उपयोग सभी। तो उपयोग सभी आ जाएगा, ठीक है। तो याद रखना बीएड में जो उपयोग सभी आएगा ना तो 99% कौन सा आंसर होगा, उपयोग सभी ही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पाठ्य सहगामी क्रियाओं के संगठन का सिद्धांत नहीं है। नंबर ए आता है अध्यापकों की रुचि का कोई ध्यान नहीं है, ब अध्यापकों का मार्गदर्शन, सह छात्रों का सहयोग, और द आता है साधनों की पर्याप्तता। तो इसका सही आंसर क्या है, ए अध्यापकों की रुचि का कोई ध्यान नहीं है। कौन है, पाठ्य सहगामी क्रियाओं के अंदर, मतलब नहीं का आ रहा है तो अध्यापकों की रुचि का कोई ध्यान नहीं है। सही आंसर क्या है, ए। अगला क्वेश्चन है किस दार्शनिक आधार पर निर्मित पाठ्यक्रम छात्र केंद्रित होता है। नंबर आता है आदर्शवाद, नंबर आता है प्रकृतिवाद, नंबर आता है यथार्थवाद, नंबर आता है प्रयोजनवाद। सही आंसर है बी प्रकृतिवाद, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अठारह पे देखो, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत शामिल नहीं किया जा सकता। तो पहला आता है ब ए कल्याण, बाल कल्याण, नंबर दो आता है मनोविश्लेषण, नंबर से आता है मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान, और नंबर दो आता है शिक्षा दर्शन। तो सही आंसर क्या है, शिक्षा दर्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, बाल मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है। नंबर एक आता है बालक के जन्म से लेकर बाल्यावस्था तक, नंबर दो आता है बालक के जन्म से पूर्व गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक, नंबर दो आता है बालक के जन्म से लेकर प्रौढ़ावस्था तक, और नंबर दो आता है बालक के जन्म से लेकर युवावस्था तक। तो सही आंसर क्या है इसका, ब, बालक के जन्म के पूर्व गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक। अगला क्वेश्चन है शिक्षा मनोविज्ञान उपयोगी है। नंबर आता है समय सारणी बनाने में, नंबर बी आता है परीक्षा प्रश्न पत्र बनाने, नंबर छः शिक्षा विधि सुधार में, नंबर आता है उपयोग सभी। तो सही आंसर कौन सा है? उपयोग सभी। तो शिक्षा मनोविज्ञान उपयोग किस किसमें? समय सारणी में, परीक्षा पत्र बनाने और शिक्षण विधियों के सुधार में। ठीक है, आगे किस विद्वान ने मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता की अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति को शिक्षा माना है? नंबर एक आता है महात्मा गांधी ने, नंबर दो आता है जे एस मिल ने, नंबर तीन आता है विवेकानंद ने, नंबर चार आता है टिचनर ने। तो इसका सही आंसर क्या है? विवेकानंद ने। क्या माना है? किसी विद्वान ने मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता की अभिव्यक्ति को शिक्षा माना है। तो किसने माना है? विवेकानंद ने। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक और मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क एवं आत्मा के सर्वोत्तम अंश की अभिव्यक्ति है। किसने दिया था? ये गांधी ने दिया था, डॉक्टर राधाकृष्णन ने, नंबर चार आता है स्किनर ने, नंबर दो आता है प्लेटो ने। तो सही आंसर क्या है? गांधी ने। क्या दिया था? शिक्षा से मेरा अभिमा अभिप्राय बालक एवं मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क एवं आत्मा के सर्वोत्तम अंश की अभिव्यक्ति है। ठीक है, आगे देखो, आगे क्वेश्चन देखो, शिक्षा में वैज्ञानिक प्रवृत्ति लाने का श्रेय दिया जाता है, या इसका क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, शिक्षा में मनोवर्ती वैज्ञानिक प्रवृत्ति लाने का श्रेय श्रेय दिया जाता है। तो इसका पहला आता है यथार्थवाद को, नंबर दो आता है आदर्शवाद को, नंबर तीन आता है दोनों को, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या है? यथार्थवाद को। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किसके अनुसार पाठ्यचर्या में अस्थिरता तथा परिवर्तनशीलता नहीं होनी चाहिए? तो इसका सही आंसर है, पहला ए आता है प्लेटो के अनुसार, नंबर दो अरस्तु के अनुसार, नंबर तीन शंकराचार्य के अनुसार, नंबर दो वेदों के अनुसार। तो इसका सही आंसर किसका है? शंकराचार्य के अनुसार। क्या है? पाठ्यचर्या में अस्थिर अस्थिरता तथा परिवर्तनशीलता नहीं होनी चाहिए। किसने बताया? शंकराचार्य के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सोपान पाठ्यचर्या परिकल्पना का सोपान नहीं है? तो पहला आता है विषय वस्तु का चयन, नंबर बी आता है शिक्षक की योग्यता, नंबर दो स्थिर स्थिर विश्लेषण, नंबर दो आता है तार्किकता का विचार। तो सही आंसर क्या है? ब। कौन सा? शिक्षक की योग्यता। ठीक है, शिक्षा। अगला क्वेश्चन देखो, शिक्षा के क्षेत्र शिक्षा के क्षेत्र में जितना महत्व बालक एवं शिक्षक का है उतना ही महत्व किसका है? और विद्यालय का है, प्रबंधन तंत्र का है, पाठ्यचर्या का है, उपयोग तीनों। तो इसका सही आंसर क्या है? पाठ्यचर्या का। मतलब शिक्षा के लिए जितना महत्व बालक का और शिक्षक का है उतना ही महत्व कितना किसका होता है? पाठ्यचर्या का होता है। अगला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद ने पाठ्यचर्या के प्रकार बताइए। नंबर एक आता है आध्यात्मिक पाठ्यचर्या, नंबर दो आता है भौतिक पाठ्यचर्या, उपरोक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या है? उपरोक्त दोनों। मतलब स्वामी विवेकानंद के पाठ्यचर्या के प्रकार कौन से? आध्यात्मिक और भौतिक पाठ्यचर्या। अगला क्वेश्चन है तैतालीस, ऐसी शिक्षा किसी शिक्षा किसी कि, किसी काम की नहीं जो भविष्य में जीवन यापन का साधन न बने। किसने दिया था? महात्मा गांधी ने, स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी दयानंद ने, अरस्तु है, प्लेटो ने। सही आंसर क्या है? महात्मा गांधी ने दिया था। क्या दिया था? ऐसी शिक्षा किसी काम की नहीं जो भविष्य में जीवन यापन का साधन ना बने। तो किसने दिया था ये? महात्मा गांधी ने। आगे देखो, पाठ्य पाठ्योत्तर पाठ्यचर्या के अंतर्गत आते हैं एनसीसी, रेड क्रॉस, स्काउटिंग, उपयोग सभी। तो ये सभी आते हैं, एनसीसी भी आती है, रेड क्रॉस भी आता है, स्काउटिंग भी आते हैं, उपयोग सभी सभी आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यौन शिक्षा देने वाले अध्यापक में कौन सा गुण होना चाहिए? तो इसमें सचरित्रता, यौनांगों का ज्ञान, सर्वोत्तम परिपक्वता, उपयोग सभी। तो इसमें क्या आ जाएगा? उपयोग सभी आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, कुंठा की दशा में बालक बन जाता है, मतलब कुंठा मतलब सोच, मतलब ज़्यादा सोचने लग जाए ना, आक्रामक, एकांतवासी, रोगी और उपयोग सभी, मतलब द्वेष भावना बोलते हैं कुंठा, ठीक है ना। तो इसमें सही आंसर क्या आ जाएगा? उपयोग सभी, मतलब आक्रमणकारी हो जाएगा, एकांतवासी हो जाएगा और रोगी भी हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही था। अगला वीडियो मैं इसी पे लेके आऊँगा, इसी सब्जेक्ट पेपर फर्स्ट में, कौन सा पेपर फर्स्ट, ज्ञान और पाठ्यक्रम। तो आगे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए क्वेश्चन, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें जिससे उनको भी फ़ायदा हो। तो सो सो थैंक्स, जय हिंद, वंदे मातरम।